हाई प्रेंट्स वल्कम टी फार्मसिस्टर्ट दोस्तों अगर आप भी वी फार्म के बात पाना चाहते हो एक ऐसा जॉब जिसमें आपको मिनिममम वन लाक या फिर उससे भी जादा का पेमेंट मिले तो इस वडियों बसाथ बने रही है तो जैसे कि आपने टाटल में पढ़ होगी और क्या एकशम का पैटन होगा क्य सिल्याबस होगा यह सब कुछ हम देखने वाले हैं तो वीडियो बहुत इंट्रस्टिंग होने वाले है तो वीडियो के साथ बने 예नकर आपके इसे करने साथ साथ जो सबस्क्राइब बटन दबागर बेल आपन प्रेस कर देना है सबसे पहले हम बात करेंगे यहां पर कि क्या आपको minimum education यहां पर लगता है तो जैसे कि हम बात कर रहे हैं तो यहां पर minimum education जो आपको लगता है वो होता है bachelor degree in pharmacy या फिर फार्मसी कोर्स यानि कि भी फार्म आपको यहां पर minimum criteria लगा गया है और साथे साथ जो भी फार्म आप कर रहे हैं वो PCI ने recognize किये हुए college से ही या फिर PCI से approval मिले हुए college में आपने जो भी फार्म किया होना चाहिए अब भी फार्म होने के बाद अदर जो second यहां पर main criteria आता है वो होता है 18 month का experience यानि कि आपको देड़ साल का experience होना चाहिए schedule c drug का अब schedule c में कोई से drug आते है अगर आपने jurisprudence ठीक से पड़ा होगा तो आपको पता होगा कि इसमें आता है वैसीन सहरा पैरेंटर्स जो यह सब कुछ पैरेंटर्स ड्रग है वो सब कुछ schedule c के अंडर एड किये गए है तो इस जो ड्रग में आपका experience होना चाहिए एक तो manufacturing का या फिर इसमें inspection करने का आपका 18 month यानि जो है central के लिए और एक जोधा state के लिए अब अगर हम बात करें central की तो जो एक toughest exam मानी जाती है UPSC यानि की union public service commission तो यह आपको यहापर central के लिए देनी होती है और अगर हम बात करें state की तो state में जो यहापर दो तरह से conduct होती है एक जो SSC के तुरू और साथ-साथ जो second thing है व दुकतर प्रदिश public service commission तो यह exam UP के लिए होगी साथ-साथ जो SSC के तुरू भी जो यहापर जो drug inspector की जो भरती है या तर जो vacancy है वह फिल्ट की जाती है तो दोनों में अगर हम बात करें most of the things सारी की सारी सेम होती है बट कुछ statewide जो कुछ difference रह सकता है तो अगर हम बात करें next चीज की जो की बहुत ज्यादा important चीज है वो होती है payment क्यों हम drug inspector को dream job बोलते है तो because of payment आपको मिल रही वह यहापर अच्छी कासी तगड़ी payment होती है तो payment की अगर हम बात करें तो जैसी आपका experience बढ़ता है वैसे आपकी payment भी बढ़ती है but start की अगर हम बात करें तो एक साल की experience पर ही जो है आपको यहापर एक लाग से उपर कि आपकी payment हो सकती है यह जो मैं बता रहा हूँग एप्रॉक्स है बट 90% जो आपको 90,000 या फिर उससे जादागा जो start है वह यहापर आपको सेवन कमिशन के साथ साथ जो HRDA वगरा यह सब को चाइड करके आपको initial payment 90,000 प् बहुत अच्छी खासी होगी तो अब payment जो main thing थी वह हमने देख ली अब exam का जो मैंने बता दो टाइप की है UPSC और आपकी जो state की PSC है वह आपको देनी होगी तो exam का pattern क्या होगा तो जिहां आपको जैसे मतलब आपनी कई सुना होगा तो जो most of the जितने भी exam होती है state की और central मार्स का और जो पेपर सेकंड है वो होता है जी के यानि general knowledge जो current affairs है जो भी कोई latest update हो फार्मा फिल्ड में या फिर other मतलब जो फ्रीट्स है उसमें तो उसके रिगार्डिंग जो आपको second paper देना होता है first paper जो 200 मार्स का होता है और second paper जो यहां पर होता है 15 मार्स का यह जो मार जरूर से send कर दूँगा तो यह होगी paper pattern की बात अब अगर हम बात करें syllabus की तो syllabus जो यह आपर थोड़ा बड़ा होता है अगर आपने GPAT के लिए preparation अच्छे से किया होगा या फिर कर रहे होगे तो जो है जो GPAT का syllabus है 90% syllabus वही आप ड्रग इंस्पेक्टर के लिए इंक्लूड क किया गया है और 10% की जो changes यहां पर आती है कुछ additional subject pharmacy paper में यहां पर add किये गए साथ जो general knowledge है वह आपको यहां पर additional study करना होता है अगर आप GPAT के लिए ठीक से study करते हो तो आप easily मतलब यहां पर जो एक्जाम है central की या फिर state की जो drug inspector की वह आप easily crack कर पाओगे अगर आप चाहते हो कि syllabus पर एक complete dedicated वीडियो में बना दूँ तो आप नीचे जरूर से comment कर देजिए इस वीडियो में अगर मैं syllabus complete बता आपको बताओ तो यह वीडियो बहुत lengthy हो जाएगी इसलिए अगर आप comment करते हो तो एक separate जो वीडियो है वो मैं syllabus पर बना दूँगा तो खाइस हमने देख लिया कि क्या syllabus है कि आपको minimum education लगता है और एक जो चीज में बताना बूल गया है कि आपको यहापर aggregate 60% mark भी जो है यह criteria भी कई state में जो लगा जाता है यानि कि आपने अगर beef arm किया है तो चारो साल का जो चाहिए और अगर आपका CGP pattern है तो आप calculate कर सकते हो कि 60% मतलब कितने CGP आपके मार्स के according आपर आते है तो यह जो है 60% का भी credit लगाया गया है अब इसके बाद बात आती है कि आपको पता कैसे चलेगा कि drug inspector के वाटन से निकली है तो यहापर आपके पास मतलब तीन option है सबसे परस जो है आप जो भी कोई UPSC की website है वो आप regularly check करते रही है साथी साथ CDC SEO जो है आपको पता होगा तो उसमें जो है मतलब उसमें भी जो है drug inspector के आप जगा निकलती है वैकंसी निकलती है तो आपको उसकी भी एक side check करती रहनी होगी साथी साथी साथ जो भी कोई आपका public service commission आप जिसकी state में रहते हो वहाँ पर भी आप चेक करते रही है और जो थर्ड option है आप simply हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लिए क्योंकि जब कभी इस तरह के वैकंसी आएगी तो जरूर से मैं उस पर वीडियो आपके लिए बना दूगा अब हम जाने लेंगे कि आपको यहाँ पर काम क्या करना होता है जैसी कि इसके नाम में है drug inspector तो यहाँ पर आपको inspection करना होता है अगर हम बात करें drug inspector medical field से related तो आपको suppose कीजी कि एक या दो डिस्रिक जो आपको यहाँ पर assign किये जाते है उस डिस्रिक में जितने भी सारे medical shops है या फिर manufacturing firms है वहाँ पर जो है आपको inspection करना होता है कि अगर manufacturing firms कि हम बात करें तो मतलब dnc के according और pharmacy act के according सब कुछ वहाँ पर किया जा रहा है नहीं standard जो maintain किये जा रहे है या नहीं sampling आपको गरनी होती है कि जो कोई drug वहाँ पर बंद रहा है वह मतलब जो standard set किये गये है उसको मतलब जो है एक match कर रहा है या नहीं आपको वहाँ पर check करना होता है और अगर हम बात करें medical shop से related तो आपको जो है year में एक या दो बार जो है आपको जितने भी आपके area में medical shop है वहाँ पर जाके बस यह देखना होता है कि जो pharmacy act में बताया गया है वो सारा जो है आपर maintain किया जा रहा है या नहीं तो यह काम जो ह आपको जो कोई help लगेगी तो आप जो है हमारी चैनल के साथ चूड़े रही है क्योंकि अब यह series जो है मैं यहां से start कर रहा हूँ कई सारे आगे जो इस पर हम वीडियो लाने वाले है साथी साथ जो है एक app है जो कि जिसका नाम है pharmacy India आप प्ले स्टोर पर जाकर जो है फार प्रिप्रेशन कर रहे हो या फिर नाइपर के लिए प्रिप्रेशन कर रहे हो तो इसकी भी कई सारी जो यह आपट एस सीरीज एड़ की गई है जो की रेगुलर्ली अपटेट होते रहती है निव वहां पर पेपर आते रहते हैं तो वहां से भी आपकी बहुत जादा help हो ज सकता है तो आपके जितने भी कोई WhatsApp प्रूप्स हो आपके कॉलेज के आपके फ्रेंड्स के उस पर शेयर्द सब्सक्राइब कीजिए थैंक्स पाउचिंग आइस पाइड़